हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद कर रहा हूं कि सब लोग अच्छे होंगे और एकदम अच्छे तरीके से बच्चे अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। जैसे कि सारे बच्चों को पता है, हम लोग जो है कक्षा बारहवीं का रसायन विज्ञान है बेटा, जो चैप्टर नंबर थ्री था विद्युत रसायन, ये हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। इस लेक्चर के अंदर सारे जो कंसेप्ट थे बेटे, इस चैप्टर के अंदर जो पूरा ओवरऑल हम खत्म करने वाले, बहुत ही गजब तरीके से फोड़ने वाले हैं। तो इस इस चैप्टर के बच्चे जाते जाते हम जो लास्ट लेक्चर के अंदर बच्चे बात कर रहे होंगे संक्षारण के बारे में। बच्चा इसको बोलते हैं कोरोजन, english में क्या बोला जाता है बच्चा? कोरोजन बोला जाता है। तो ये जो है आप लोग जो कोरोजन है बेटा, इसको बचपन से ही पढ़ते आ रहे होगे। क्या बच्चे मैंने बोला? बचपन से ही पढ़ते आ रहे होगे। जब एट्थ में थे, जब नाइन्थ में आए होगे, जब टेंथ में भी बच्चे आए होगे, तो ये कोरोजन जो है, ये संक्षारण जो है आप लोगों ने पढ़ा होगा। Metal and metal and non metals के बीच में, या फिर बच्चे जो है धातु और धातु कर्म जो है एक है, ठीक है, धातु कर्म जो है दसवीं के अंदर एक चैप्टर है, वहां पे जो है ये ये जो टॉपिक है बेटा संक्षारण कोरोजन, ये आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो सारे बच्चों को पता है ये कोई नया टॉपिक नहीं है बच्चे, ये कोई नया टॉपिक नहीं है, लेकिन इस चैप्टर के अंदर ये थोड़ा सा जो है अच्छे तरीके से अच्छे वे में बताया गया कि कैसे चीजें होती है। बचपन की बातें बचपन थी बेटे, लेकिन आप जो है थोड़े स्टैंडर्ड लेवल पे पहुंच चुके हो, कक्षा बारहवीं के विद्यार्थी हो, तो सारे बच्चों को ये क्लियर होना चाहिए कि संक्षारण हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बच्चे हम लोग लोहे की जंग लगने की जो प्रक्रिया होती है ये यहाँ पे समझने वाले हैं। तो सारे बच्चों को ये चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर जो है समझ में आई होगी, सारे बच्चे से ये उम्मीद कर रहा हूं, ठीक है बच्चे। तो हम मैं आपको जो थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूं कि हम लास्ट के पिछले लेक्चर्स में क्या क्या किए हुए हैं। सबसे पहले बच्चे मैंने आप लोगों को जो है इस जो चैप्टर का पूरा फंडामेंटल्स बताए थे, पूरे बेसिक्स बताए थे, आपको सारी चीजें क्लियर कराई थी। उसके बाद बेटा हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करूं, सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट की बात करूं, तो वो हमारे लिए क्या है बच्चे? गैल्वेनिक सेल, विद्युत रासायनिक सेल। अपन ने जो है बहुत अच्छे तरीके से तोड़ा फोड़ मचाए हुए थे बेटा, एकदम जबरदस्त तरीके से पढ़े हुए थे। उसके बाद मेरे प्यारे बच्चों हम लोगों ने जो है मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, जिसे हम लोग english में सी बोल देते हैं, क्या बच्चे सी बोल देते हैं, तो वो हम लोग ने पढ़ा हुआ है। इसके बाद बच्चे हम लोग लास्ट में जाते जाते एक चैप्टर करने, एक चैप्टर नहीं भैया, एक टॉपिक करने वाले हैं, वो टॉपिक का नाम है बेटा संक्षारण, कोरोजन। तो चलिए बच्चों फटाफट से स्टार्ट करते हैं। कोरोजन किसको बोलते हैं? तो कोरोजन बच्चे अपन को क्या है, हाँ तो फटाफट स्टार्ट करते हैं बेटा। कोरोजन किसको बोलते हैं? तो कोरोजन के लिए समझने से पहले बच्चे आप लोग ने बचपन की यादों को कुछ ताजा कर लीजिए। क्यों बच्चे की वही डेफिनेशन हम लोग वापस से करने वाले। देखो प्यारे प्यारे बच्चों, वायुमंडल में जो उपस्थित गैस होती है, वायुमंडल में कौन सी गैस उपस्थित होती है भैया? मैक्सिमम अमाउंट किसका होता है? ऑक्सीजन का होता है। तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा, क्लियर सारे बच्चों को। अब ये बात नहीं है कि भैया हम ऑक्सीजन की बात कर रहे हैं तो बाकी जो गैसेस है उनसे रिएक्ट नहीं करेगी, तो भैया ऐसी बात नहीं है, बाकी जो गैसेस है उनसे भी रिएक्ट करती है, ठीक है, लेकिन हम मेनली ऑक्सीजन के बारे में बात कर रहे होंगे। सारे बच्चों को क्लियर है ये चीजें, ठीक है। देखो भैया क्या लिखेंगे हम, वायुमंडल में जो उपस्थित गैसें हैं, जो गैस है, या फिर भैया वायुमंडल में उपस्थित क्या है हमारे नमी है, उनसे क्या करेंगे, धातु जो होती है, जो मेटल होती है, वो धीरे धीरे क्या करती है, क्रिया करने लगती है, धीरे धीरे क्या करती है बेटा, प्रोसेस करने लगता है, ठीक है, धीरे गति से क्रिया करने लगती है और धीरे धीरे क्रिया करते हुए एक ऐसे जो है सब्सटेंस बना देती है, ऐसे जो है अवांछनीय, अवांछनीय जिसकी हमको जरूरत नहीं होती, ऐसे जो है चीजों बना देती है, ऐसे पदार्थ बना देती है, उसी को बोलेंगे बेटा इससे बदलने की जो प्रक्रिया होती है, अवांछनीय पदार्थ में जो बदलने की जो प्रक्रिया होती है, जो प्रोसेस होता है, उसको अपन बोलेंगे, उसको क्या बोलेंगे, संक्षारण बोल रहे होंगे। क्लियर सारे बच्चों को सारी चीजें जो है बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो। क्लियर क्या बोले बच्चे, अपन ने यहाँ पे कोरोजन के बारे में क्या सीखा, हमारे जो वायुमंडल में जो गैसेज है, जो गैस है वो क्या करेंगे बेटा, गैस और जो नमी है, मॉइस्ट है, ठीक है, ये दोनों जो है किसी भी लोहे के सरफेस से क्या करेंगे, रिएक्ट करेंगी और रिएक्ट करने के बाद जंग लग जाएगी। वहां से छोटे छोटे क्या होता है बेटा, एक पीलापन आ जाता है या फिर वहां से जो है भूरे कलर का जो पपड़ी निकलती है ना बेटा, वही जंग है, वही जंग है। क्लियर सारे बच्चों को ये सारी बातें एकदम बहुत गजब तरीके से क्लियर हुई। और यहाँ पे संक्षारण का जो मुख्य, जो इंपॉर्टेंट और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मैं बोलूंगा जो प्रक्रिया होती है, जो उदाहरण होता है बेटा, वो होता है जंग लगने की क्रिया। किसमें, लोहे में। लोहे में जंग लगने की क्रिया संक्षारण का एक मुख्य उदाहरण है। इसके अंदर आपको जो है क्या चीजें याद रखनी बच्चे, इसके अंदर जो है जंग का आपको क्या रखना है बच्चा, जंग का जो है जी केमिकल नेम याद रखना है, केमिकल नेम याद रखना है बेटा, क्या करना है, केमिकल नेम, जंग का जो है केमिकल नेम याद रखना है। क्लियर है सारे बच्चों को, बहुत अच्छे तरीके से क्लियर होगा। और इसका नाम याद रख लो भैया, क्या है इसका नाम जो है हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड है। क्या बच्चे, hydrated ferric oxide F E two O three dot X H two O, X H two O. Clear सारे बच्चों को, बहुत गजब तरीके से क्लियर हुआ होगा, उम्मीद कर रहा हूं। अब इसके जो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है बेटा, वो अपन सीख लेते हैं। ध्यान से देखो बच्चे, अपन जो है स्टार्ट करते हैं। देखो बच्चा, ठीक है, जंग लगने की जो प्रक्रिया होती है, जो सिद्धांत होता है ना बेटा, वहां पे कैसे काम होती है, इसमें क्या जो है थ्योरी अप्लाई होती है, वो इसके बारे में अपन यहाँ पे सीखने वाले हैं। सारे बच्चों को क्लियर है। देखो भाई, जंग लगने की जो प्रक्रिया होती है वो कहते हैं विद्युत रासायनिक सिद्धांत पर आधारित होती है, या फिर समझाया जा सकता है। क्लियर, मैंने क्या बोला, हम यहाँ पे पूरी की पूरी जो प्रोसेस क्या पढ़ रहे हैं बच्चा, पूरी की पूरी जो प्रोसेस है विद्युत रसायन पढ़ रहे हैं, विद्युत रासायनिक सेल के बारे में पढ़ रहे हैं। तो ये जो जंग लगने की जो प्रक्रिया है, ये जो है एक जो है विद्युत रासायनिक सेल की भांति होती है। उसी जो थ्योरम के द्वारा इसको और जो है सिंप्लीफाइड तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से जो है समझाया जा सकता है, बहुत गजब तरीके से। ठीक है बच्चे, तो अपन बात करेंगे इस सिद्धांत के अनुसार जो अशुद्ध लोहा होता है, अगर मैं शुद्ध लोहे बात करूं या फिर लोहे की जो है नॉर्मल बात करूं, तो लोहा जो होता है एज ए एनोड काम करेगा। क्या करेगा बेटा, एज ए एनोड काम करेगा। मैंने बोला एनोड की तरह काम करेगा, ठीक है। और हमारा जो बेटा, ठीक है, एनोड की तरह कार्य करेगा, जो कि एक सतह पर क्या होता है बच्चे, एक सतह पर रासायनिक सेल की भांति व्यवहार करता है, रासायनिक सेल की भांति व्यवहार करता है। और ऐसे सेल में शुद्ध लोहा जो होता है एनोड की तरह, और अशुद्ध जो लोहा होता है बेटा वो क्या करता है, कैथोड की तरह कार्य करता है, जिसमें क्या होती है, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर जो ऑक्सीजन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर ऑक्सीजन जो गैसेज होती है वो क्या करती है, विलेय होती है। क्या बच्चे, विलेय होती है, ठीक है। जब विलेय होती तो उसको हम बोलेंगे विद्युत अपघट्य की तरह कार्य कर रहा होगा। मतलब वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड, जब कार्बन डाइऑक्साइड गैसेज जो होगी, एक हमारा मॉइस्ट जो पानी की जो बूंदे हैं उसमें जब विलेय हो जाएगी तो वो पूरे की पूरे किसकी तरह काम करने लग जाएगी, इलेक्ट्रोलाइटिक की तरह, विद्युत अपघट्य की तरह कार्य करने लग जाएगी। क्लियर सारे बच्चों को? ये हमारा सिद्धांत है, ये हमारा प्रिंसिपल है बेटा, किसके लिए? लोहे की जंग लगने की प्रक्रिया पे। अब पूरा का पूरा प्रोसीजर समझते हैं, अब पूरा का पूरा जो है कंसेप्ट समझ आया हमको, उनको प्रिंसिपल समझ आई। अब उसकी जो है प्रोसेस के बारे में सीखते हैं कि कैसे प्रोसेस होता है, ठीक है। ध्यान से देखना बच्चे, स्टार्ट करते हैं। देखो भैया, विद्युत रासायनिक सेल अगर हम यहाँ पे पढ़े पूरा का पूरा ओवरऑल चैप्टर विद्युत रासायनिक जो खत्म होने को आया है, तो सारे बच्चों को ये क्लियर हुआ होगा कि विद्युत रासायनिक सेल में क्या क्या चीजें होती है। जो एक साइड होता है बेटा वहां पे होता है ऑक्सीडेशन। क्या होता है बच्चे? जो लेफ्ट साइड होता है वहां पे जो ऑक्सीडेशन हुआ होता है, ठीक है, राइट साइड पे जो रिडक्शन होता है, अपचयन की प्रक्रिया होती है, तो उसी को यहाँ पे वापस से समझेंगे बच्चे, ध्यान से सुनना। पूरा का पूरा वही प्रोसीजर है, पूरा का पूरा वही कंसेप्ट है, बस आपको ये जो जंग लगने की प्रक्रिया पे अप्लाई करने आ जाना चाहिए। क्लियर समझ में आया? देखो भाई साहब कि हमारा जो एनोड होता है और कैथोड जो है, विद्युत रासायनिक सेल में एनोड और कैथोड जो है एकदम जरूरी चीज होती है, उसको हमारे हमारे जो है सेल के अंदर होना ही चाहिए, तभी तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो हो पाएगा ना बच्चा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो तभी तो हो पाएगा। तो यहाँ पे भी इसकी नीड है होने वाली है, एनोड होने वाला है और कैथोड जो निश्चित तौर पर बनना चाहिए। लोहे के अंदर जो है एनोड और कैथोड वाला पोर्शन निश्चित तौर पर बनना ही चाहिए, तभी हमारा जो है जो लोहे में जंग लगने की क्रिया जो है पॉसिबल होने वाली है। सारे बच्चों को समझ में आया? ठीक है, एनोड और कैथोड के बीच में जो विभवांतर होगा, जो पोटेंशियल डिफरेंस जो है क्रिएट होना चाहिए। क्या होना चाहिए बच्चे? पोटेंशियल डिफरेंस जो है क्रिएट होना चाहिए, विभवांतर जो है बनना चाहिए। दूसरी बात, तीसरी बड़ी बात बच्चे आपको क्या होना चाहिए? एनोड और कैथोड के बीच में जो परिपथ है वो संलग्न होना चाहिए। क्या होना चाहिए बच्चे? संलग्न होना चाहिए। संलग्न कहने का मतलब बच्चे, मैं आपको जो है विद्युत रासायनिक सेल जब पढ़ाया था, गैल्वेनिक सेल जब पढ़ाया हुआ था, तो उसमें क्या था, एक सॉल्ट ब्रिज लिया था, एक यूट्यूब का जो होता है ना बेटा, यूट्यूब का शेप का एक ब्रिज लिया हुआ था, जो कि क्या करता था, एज अ परिपथ की तरह काम करता था दोनों इलेक्ट्रोलाइटिक को जोड़ने में, ठीक है। तो उसी प्रकार से बच्चे यहाँ पे भी हमको जो है एक परिपथ मिलना चाहिए, एक जो है एक ब्रिज की तरह कोई हमको जो ऐसा आए कि वो जो हमारे जो है क्या बोल सकते हैं रिएक्शन जो है, सारे के सारे जो रिएक्शन है उसको जो है कंप्लीट कर दे। क्या कर दे बच्चे? कंप्लीट कर दे। तो यहाँ पे भी परिपथ का जो है फॉर्मेशन होना चाहिए, सर्किट का फॉर्मेशन होना चाहिए। क्लियर? दो तीन, ये जो तीन चीजें बच्चे आपको एकदम बहुत अच्छे तरीके से क्लियर होगी, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई जो है यहाँ पे हाई फाई बात नहीं की अपन, ठीक है। जो अपन कंसेप्ट पढ़े हुए हैं वही कंसेप्ट यहाँ पे वापस से पढ़ रहे हैं। क्लियर बच्चों को? देखो भाई साहब, अपन यहाँ पे करेंगे प्रकार की अगर मैं बात कर दूं, हमारा जो है जो लोहे में जंग लगने की प्रक्रिया, रस्टिंग ऑफ आयरन जो है, दो तरीकों में अपन बात करेंगे। पहले जो होगा बेटा एनोड अभिक्रिया, क्या बोलूंगा मैं, एनोड अभिक्रिया, और दूसरी जो अभिक्रिया होगी बच्चे वो जो है कैथोड में अभिक्रिया होगी, ठीक है। एनोड मतलब भैया जहां पे ऑक्सीडेशन होता है, जहां पे ऑक्सीडेशन होता है वो एनोड होता है, मतलब यहां से इलेक्ट्रॉन निकलेगी, इलेक्ट्रॉन निकलेगी, ठीक है, मैंने बोला इलेक्ट्रॉन निकलेगी। कैथोड कहां पे होगा? कैथोड अभिक्रिया में जहां पे इलेक्ट्रॉन निकला हुआ है ना एनोड से, उसी इलेक्ट्रॉन को वो एक्सेप्ट करेगा, उसी इलेक्ट्रॉन को वो ग्रहण करेगा, उसी को अपन बोलेंगे कैथोड अभिक्रिया। वो जो प्रोसेस होगा वो किसमें होगा, कैथोड के अंदर होने वाला है। क्लियर सारे बच्चों को बहुत गजब तरीके से बच्चे क्लियर हुई होगी, ठीक है। देखो भाई साहब, देखो मजा आएगा, ठीक है। लोहे में जंग लगने की क्रिया को मैं जो है, क्रिया को जो है वापस से जो है बहुत अच्छे तरीके से जो है बताने वाला हूं, ध्यान से सुनिएगा, ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ बच्चे आप लोग क्या कीजिएगा, मैं तो पूरा प्रोसेस इसके अंदर बता दूंगा, लेकिन आपको बच्चे क्या करना है, ठीक है, इसको प्रभावित करने वाले कारक, ठीक है, प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से है वो आपको जो है, आपको जो है तैयार करके रखना है। आपको मैं ये नहीं बताने वाला यहाँ पे प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन है, क्योंकि बचपन की बहुत ज्यादा बात है, ठीक है, बचपन की बातें हैं तो वहां पे हम फोकस नहीं करेंगे। उसके जो है बेटा प्रिवेंशन, ठीक है, प्रिवेंशन, उसके बचाव के जो उपयोग होने वाले हैं, जो बचाव के कौन कौन से टर्म्स होते हैं, वो सारी चीजें मैं बता दूंगा, ओरली मैं बता दूंगा, लेकिन बच्चे उसको क्या करना है, आपको एग्जाम्स के अंदर तैयार करके जाना है, सबको तैयार करके जाना है। सारे बच्चों को समझ आया, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं भैया सब, ठीक है, बढ़ते हैं, चलो भाई लोग, ठीक है। लोहे में जंग लगने की जो प्रक्रिया जो होती है ना बेटा, उसको एक्सप्लेन करने के लिए मैंने दो मेथड बताए अभी अभी, दो तरीके बताए, एनोड में रिएक्शन बच्चा और कैथोड में रिएक्शन। एनोड में रिएक्शन कैसे होता है, एनोड में ऑक्सीकरण होती है, मतलब इलेक्ट्रॉन निकलेगा, ऑक्सीकरण मतलब इलेक्ट्रॉन निकला, इलेक्ट्रॉन जब निकला बेटा तो इस प्रकार मैं जनरल फॉर्म में बताऊं, जो हमारा मेटल है, मेटल से इलेक्ट्रॉन निकला तो वहां पे मेटल प्लस चार्ज बनेगा, मेटल प्लस चार्ज बनेगा मतलब मेटलिक आयंस बनेंगे, मेटलिक आयंस बनेंगे, धात्विक आयन बनेंगे। क्या बच्चा धात्विक आयन बन रहे होंगे। उसी प्रकार मैं कैथोड की बात कर दूं, उसी प्रकार मैं कैथोड की बात कर दूं प्यारे बच्चों, तो क्या होने वाला है, कैथोड के अंदर जो है अपचयन की प्रक्रिया होती है, अपचयन होता है। अपचयन में बच्चे इलेक्ट्रॉन जो एनोड से निकला हुआ होता है उसको इलेक्ट्रॉन को वो एक्सेप्ट करता है, इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, एक्सेप्ट करता है, लेता है। तो ध्यान से सुनने बच्चे, ठीक है, जब यहां से इलेक्ट्रॉन लिया, ठीक है, तो ये क्या हो गया, अपचयन की प्रक्रिया हुई। जहां से देखो यहां से एन ई इलेक्ट्रॉन था, यहाँ पे एन ई इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया और एम जो है मेटल मेरे को मिल गया। तो यहाँ पे बेटा अधात्विक आयन मिले, यहाँ पे हमको जो है धात्विक आयंस मिले, यहाँ पे अधात्विक आयंस मिलेंगे, और धात्विक और अधात्विक आयन से ही क्या बनेंगे बेटा, कोरोजन होगा। क्या होगा बच्चा, कोरोजन होगा, जंग लगेगा। क्लियर बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से बता रहा हूं बेटा, ध्यान से सुनते रहना, बस कंसेप्ट को समझते रहना, ठीक है। यहाँ पे ज्यादा कुछ बड़ी बातें नहीं है, आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, इसलिए मैं आपको जो है ओरली सारी बातों को जो है एक्सप्लेनेशन देते जा रहा हूं। क्लियर बच्चों को समझ में आया, बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, ठीक है। देखो भाई साहब, ठीक है, हमारे पास जो कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो है जो आपको याद रखनी है, वो इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या क्या चीजें बच्चे ध्यान से देखना। हाइड्रोजन गैस की उत्पत्ति, हाइड्रोजन गैस की उत्पत्ति, हाइड्रोजन गैस के, ठीक है, इवोल्यूशन के अकॉर्डिंग अपन बात करेंगे तो बेटा हाइड्रोजन गैस के इवोल्यूशन के अकॉर्डिंग, ठीक है, बात कर रहे होंगे। दूसरी जो चीज हो बच्चे, ऑक्सीजन का अवशोषण, ये जो प्रोसेस है बेटा, जो जंग लगने की प्रक्रिया हम जनरली जो देखते हैं, जनरली जो देखते हैं वो क्या होता है, ऑक्सीजन के अवशोषण से बनता है। क्या मैंने बोला, ऑक्सीजन के अवशोषण से बनेगा, ऑक्सीजन के एब्जॉर्प्शन से होगा, ठीक है। जो हाइड्रोजन गैस की जो उत्पत्ति होगी ना, एवोल्यूशन वाला, ठीक है, सॉरी, हाइड्रोजन गैस की जो उत्पत्ति होगी ना बेटा, ठीक है। ये उत्पत्ति को कौन से ऐसे मीडियम पे जो है काम करती है बेटा, ये जो है एसिडिक मीडियम पे, अम्लीय माध्यम पे काम करती है। अम्लीय जो इन्वायरमेंट चाहिए रहता है उसके लिए, क्या बच्चे अम्लीय इन्वायरमेंट चाहिए रहता है, तो अम्लीय इन्वायरमेंट में ही क्या होता है हमारा जो है हाइड्रोजन गैस की उत्पत्ति होती है जब लोहे में जंग लगने की क्रिया होती है तब, ठीक है। लेकिन आइए आपके लिए अभी जानने की नीड नहीं है बच्चे, ठीक है। जब आप थोड़े से और जो है कॉलेज लेवल पे जाओगे, बट थोड़े से और अच्छे से पढ़ोगे, तो बट जब एकदम कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में जाओगे बेटा, तब ये इसको तो थोड़ा डीप में पढ़ने की नीड होगी। फिलहाल अभी बोर्ड्स के एग्जाम से पॉइंट ऑफ व्यू से बच्चे इसको ज्यादा पढ़ने की अभी जरूरत नहीं है। जब आप वहां पे थ्योरेटिकल लिखना है, कुछ रिएक्शंस लिखने हैं और बच्चे आपको उसके प्रिवेंशन और उसकी जो है इफेक्ट करने वाले जो हमारे फैक्टर्स हैं उसको लिखेंगे। क्लियर बच्चों को इतना सिर्फ लिखोगे आपको पांच नंबर मिलने वाले हैं। क्लियर बच्चों को समझ में आया होगा, ठीक है बच्चे, ठीक है। अब देखो ऑक्सीजन का अवशोषण पे मैं जो है फोकस करने वाला हूं, ऑक्सीजन का अवशोषण के ऊपर फोकस करने वाला हूं, क्योंकि ये मेनली यूज होता है, मेनली जो है यही प्रोसेस होता है, ठीक है। क्या होता है भैया, ये जो प्रोसेस होता है न्यूट्रल पे होता है। क्या बच्चे, न्यूट्रल मतलब जो उदासीन, या हमारे जो इन्वायरमेंट है बेटा वो न्यूट्रल है, अभी कुछ नहीं है यहाँ पे, अम्लीय नहीं है ना तो क्षारीय है, अम्लीय नहीं है ना तो क्षारीय है बच्चे, ठीक है, ये न्यूट्रल है, तो यहाँ पे भी जंग लगने की प्रक्रिया होती है। समझ में आया? जब एल्कलाइन होते हैं, थोड़ी सी क्षारीय प्रवृत्ति के जो इन्वायरमेंट बनते हैं, क्षारीय प्रवृत्ति के क्षारीय जो है नेचर बनता है, इन्वायरमेंट बनता है, तो उस प्रोसेस में भी क्या बनेगा बच्चा, ऑक्सीजन का अवशोषण हो रहा होगा। क्लियर बच्चों को समझ में आया होगा। अगर मैं संक्षारण की बात करूं बेटा, हमारा जो संक्षारण कोरोजन की अगर मैं बात कर दूं तो कोरोजन में क्या होता है, कोरोजन के लिए कौन कौन से दो फैक्टर जो मेनली रिस्पॉन्सिबल होते हैं, एक तो होता है बेटा जल, जल होता है, पानी होता है, और दूसरा जो बच्चे क्या होते हैं वायु, ठीक है। जल और वायु के क्रिया से ही क्या बनेगा बेटा, संक्षारण बनता है। क्या बनता है, लोहे में जंग लगने की प्रक्रिया होती है, ऑक्सीकरण होता है। क्लियर सारे बच्चों को समझ में आया कि भैया ऑक्सीकरण होगा तो लोहे में क्या लग जाएगी, जंग लगेगा। ऑक्सीकरण की प्रक्रिया होगी तो लोहे में जंग लग जाएगा। हमारा जो लोहा जो होता है बेटा, हमारे पास जो लोहा होगा ना, वो लोहा क्या करता है बेटा, एक जो है <clears throat> एक जो एनोड की भांति कार्य करता है। किसकी भांति कार्य करेगा, एक एनोड की भांति कार्य करेगा, एनोड की तरह कार्य करेगा। सपोज भैया हमारे पास एक लोहा है, देखो भाई यहाँ पे एक लोहा है, ये लोहा जो क्या करेगा, एक एनोड की तरह कार्य करेगा, एनोड की तरह कार्य करेगा, ठीक है। एनोड की तरह मैंने बोला, नथिक कैथोड अभी कुछ नहीं बोला भाई, सिर्फ एनोड समझते जाना, ठीक है, कंसेप्ट समझते जाना। ये लोहा किसकी तरह काम कर रहा है, एनोड की तरह काम कर रहा है, एनोड की तरह। यहाँ पे अभी कुछ नहीं हुआ है, सिर्फ एनोड ही है, ठीक है, एनोड में। अब देखो भाई कि भाई ये जो जल है, कोई जल जो थोड़ा मॉइस्ट है, मैंने क्या ये एकदम जल को एकदम बड़े तरीके में बता दिया कि कैसे होने वाली। मॉइस्ट क्या होगा, मॉइस्ट में भी जल तो होगा बेटा, ठीक है, जो जल तो होगा ही होगा। नमी में बात करूं तो उसमें जल तो जल के पार्टिकल्स होंगे, तो उसी पार्टिकल्स की मैं बात कर रहा हूं। यहाँ पे पानी पूरा डाल नहीं दिया अपन, यहाँ पूरा का पूरा पानी नहीं डाल दिया भैया, सिर्फ जहां मैं उस मॉइस्ट के छोटे से पार्टिकल्स की बात कर रहा हूं। तो भाई ये समझ लो कि छोटा पार्टिकल्स को मैंने जो है माइक्रोस्कोप में लाके बड़ा कर दिया हूं, बस सिंपल सा, ठीक है। मान लो अब ये जल के जो पार्टिकल्स है वो जल क्या करेंगे, जल के पार्टिकल्स में जो H plus ion होंगे, ठीक है, जल क्या होता है, H2O होता है। H2O को जब डिसोसिएट करेंगे अपन, ठीक है, क्या होगा बच्चा, H प्लस चार्ज बनाएगा। वही H प्लस चार्ज क्या करेगा, H प्लस चार्ज ना बेटा क्या होगा, वायुमंडल में जो उपस्थित गैसेज होगी, वायुमंडल में जो उपस्थित गैसेस होगी, जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस हो सकती, हो सकती है मैक्सिमम अमाउंट में, ऑक्सीजन गैस हो सकती है मैक्सिमम अमाउंट में, इन गैसों से जो है रिएक्ट करेगी और रिएक्ट करने के बाद कार्बोनिक एसिड बनाएगी। क्या बनाएगी बेटा, कार्बोनिक एसिड, जिसे अपन बोलते हैं, जिसे अपन क्या बोलते हैं, C two C O three, sorry H two C O three, C two नहीं भाई, C H two C O three, carbonic acid बोलते हैं इसको, कार्बोनिक एसिड बोलेंगे, ठीक है। तो ये जो गैस बनाएगी, कार्बोनिक एसिड बनाएगी, ठीक है, ये जो एसिड बनाएगी, गैस नहीं भाई, ये एसिड बनाएगी। जब ये एसिड बनाया, ठीक है, तो ये एसिड क्या करेगा बेटा, कार्बोनिक एसिड बनाया, तो कार्बोनिक एसिड में जिस सरफेस पे आके रुकेगी, इस लोहे में जिस सरफेस में क्या करेगी, क्रिया करेगी, तो वो जो क्रिया, मान लो भाई साहब, मान लो समझ जो बच्चे, ठीक है, समझ जाओ कि ये वाला जो पोर्शन है, सपोज करो कि ये वाला जो पोर्शन मैं जो येलो कलर से जो है पेन चला रहा हूं बेटा, ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पे आके रुकी और कार्बोनिक एसिड यहीं पे बना, ठीक है, तो ये वाला जो पोर्शन होगा वो क्या कहलाएगा, कैथोड कहलाएगा। क्या कहलाएगा बेटा, कैथोड कहलाने वाला है, कैथोड होने वाला है। क्लियर सारे बच्चों को, ये जो पोर्शन है लोहे का, ये वाला जो पार्ट है बेटा कैथोड होगा, ठीक है। क्यों बना, क्योंकि कार्बोनिक एसिड बना। और कार्बोनिक एसिड कैसे बना, H2 के, सॉरी H प्लस चार्ज के जो है O2 से, या फिर कार्बन, हमारा जो कार्बन डाइऑक्साइड है उनसे रिएक्ट किया, और रिएक्ट करने के बाद ये हमको बना H2CO3। क्लियर बच्चों को समझ में आया, मजा आया, ठीक है। चलो देखो ध्यान से, <clears throat> अब यहाँ पे क्या बना, हमारा जो है कैथोड बना। अब ये पूरा का पूरा जो लोहा जो है बेटा क्या कर रहा है, एनोड की बात ही काम कर रहा है। और हमको पता है एनोड से बेटा, एनोड से क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं, ठीक है, अगर मैं बात करूं ये Fe है, Fe क्या करेगा बेटा, यहां से इलेक्ट्रॉन निकलेगा, इलेक्ट्रॉन निकला और क्या होगा, Fe plus charge, Fe, Fe two plus charge बनाएगा, यहां से दो इलेक्ट्रॉन निकलेगा, ये टू Fe होगा, ठीक है। क्या होगा बच्चा, Fe होगा, क्या Fe क्या होगा, टू प्लस चार्ज देगा, टू प्लस चार्ज और दो इलेक्ट्रॉन निकल जाएगी। अगर दो हम जो है दो मोल, अब सॉरी दो जो है मोल की जो Fe लिया तो यहाँ पे चार इलेक्ट्रॉन निकलेगी। कितने बच्चे, चार इलेक्ट्रॉन निकलेगी। क्लियर बच्चों को समझ में आया, चार इलेक्ट्रॉन निकली और क्या बना, Fe टू प्लस चार्ज बना, Fe टू प्लस चार्ज बना। और Fe टू प्लस चार्ज को लेगा कौन, कैथोड लेगा। इस इलेक्ट्रॉन को, जहां से जो इलेक्ट्रॉन निकला, सपोज करो कि भाई यहां से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है इस तरीके से, अब इस इलेक्ट्रॉन को लेगा कौन, इस इलेक्ट्रॉन को लेगा कौन, ये जो कैथोड है, ये वाला जो पोर्शन है कैथोड का, ये जो पोर्शन है कैथोड का, ये लेने वाला है किसको, इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन को ये लेने वाला है इस तरीके से, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का फ्लो कहां पे होगा, इस तरीके से इस डायरेक्शन में ऐसा फ्लो होने वाला है। समझ में आया, समझ में आया इलेक्ट्रॉन का फ्लो कैसे होने वाला है, ठीक है, क्लियर है सारे बातों को। अब इसको थोड़ा सा रिएक्शन के फॉर्मेट में देख लेते हैं कि रिएक्शंस कैसे कैसे होती है, ठीक है, ध्यान से समझना बच्चे, ठीक है। देखो एनोड पे क्या होता है बच्चा, एनोड पे टू एफ ई होगा, ठीक है, एफ ई बोल सकते हो, टू एफ ई बोल सकते हो, जैसे आपको समझ में आए, ठीक है, आपके अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से बेटा, ठीक है, आपके अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से कोई दिक्कत नहीं। अगर रिएक्शन में आप उसको कौन सा, उसको तो बैलेंस करो या ना करो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारा जो प्रोडक्ट है वो आना चाहिए। क्लियर बच्चे, ठीक है। तो एफ ई होगा, एफ ई होगा, एफ ई में क्या होगा बच्चे, चार इलेक्ट्रॉन मैंने क्या कर दिया, निकाल दिए, चार इलेक्ट्रॉन जब निकला तो क्या हुआ, टू एफ ई टू प्लस चार्ज बना, क्या बना, two F E two plus charge बना, वो भी कैसे, एक्वस बेटा, क्या बना, एक्वस, जलीय बना, ठीक है। अब two F E plus charge का अगर मैं जो है ई नॉट सेल निकाल दूं, ठीक है, उसकी ऊर्जा निकालो, उसका पोटेंशियल निकालो, तो पोटेंशियल क्या निकलेगा बच्चे, minus, minus four point, sorry, zero point four four volt निकलेगा, माइनस जीरो पॉइंट फोर फोर निकलेगा, ठीक है। और ये सारी चीजें आपके टेबल ना बेटा आपके बुक के अंदर दिया होगा, ठीक है, वो आपके बुक के अंदर दिया होगा, लेकिन आपको जो है जब न्यूमेरिकल सॉल्व करने जाओगे तो इसका इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। इसका जो है जब भी आप न्यूमेरिकल सॉल्व करने जाओगे तो वहां पे मेंशन होता है, आपको लिखा ही मिलता है, ठीक है। आपको कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, कोई दिक्कत लेने की बात नहीं है, ये आपको जो है क्वेश्चंस के अंदर मिलता है, ठीक है। सारे बच्चों को समझ में आया, ठीक है। Fe का क्या होगा बच्चा, इसका जो है ऑक्सीडेशन जो है पोटेंशियल कितना होगा, 0.44 वोल्ट होने वाला है, 0.44 वोल्ट होने, वो भी माइनस का बच्चा, भूलना नहीं, माइनस का होने वाला है, ठीक है। अब कैथोड पे रिएक्शंस कैसे होंगे, कैथोड पे रिएक्शन क्या होंगे, ऑक्सीजन जो होगा, जो इन्वायरमेंट में जो ऑक्सीजन है, और साथ ही साथ हम जो चार इलेक्ट्रॉन जो रिलीज किया है एनोड से, और बच्चे जो है चार इलेक्ट्रॉन रिलीज किए हैं, और बच्चे हमारा जो <clears throat> जो H प्लस चार्ज है, जो पानी में बच्चे जो H प्लस चार्ज होगा वो चार्ज, हाँ देखो बच्चे अपन जो H प्लस चार्ज, हाँ ठीक है। अब बच्चों को कंफ्यूजन आ रहा होगा कि ये H प्लस चार्ज कैसे, मैं बारीकी से बारीकी लेके जा रहा हूं बच्चे, ठीक है। H प्लस चार्ज कैसे बना, H प्लस चार्ज ना बेटा देखो ध्यान से, ये जो H टू सी ओ थ्री है ये क्या होगा, रिड्यूस होगा, कैथोड पे जाके होगा तो रिड्यूस होगा, कैथोड में जब बनेगा तो क्या होगा, रिड्यूस होगा, क्योंकि हमको पता है कि कैथोड के अंदर क्या होता है, रिडक्शन होता है, तो रिड्यूस होगा, अपचयित होगा। अपचयित होने के बाद बेटा क्या बनेगा, वो H प्लस चार्ज बनेगा, H प्लस चार्ज बनेगा, तो वही H प्लस चार्ज कैथोड में रहेगा ना, वही H प्लस चार्ज कैथोड में रहेगा, तो वहां पे वायुमंडल का जो ऑक्सीजन है वो भी है, H प्लस चार्ज वो भी है, जो इलेक्ट्रॉन जो है एनोड से निकला, एनोड से निकला हुआ था बेटा, ध्यान से ऐसे मैं एरो बना दे रहा हूं, एनोड से जो निकला था वो जो है कैथोड पे आएगा ही आएगा, क्लियर बात है, ठीक है। कैसे आएगा वो पता है अपन को, ठीक है। तो हमारा जो फोर इलेक्ट्रॉन जो रिएक्ट करेगा और उसके बाद रिएक्शन के बाद हमको H टू ओ का फॉर्मेशन करेगा बच्चे, क्या करेगा, H टू ओ का फॉर्मेशन करेगा कैथोड में, कैथोड में H टू ओ का फॉर्मेशन होगा। सारे बच्चों को क्लियर है, ठीक है। अब इसकी मैं पोटेंशियल की बात करूं बेटा तो क्या होगा, इसका पोटेंशियल जो है 1.23 वोल्ट होने वाला है, 1.23 वोल्ट होने वाला है। सभी बच्चों को समझ में आया। तो अगर मैं इसको जो है यहां से ई नॉट सेल निकालना चाहूं, अगर मैं यहां से ई नॉट सेल निकालना चाहूं, ई नॉट सेल क्या होता है प्यारे बच्चों, अगर मैं डेल, सॉरी डेल नहीं, E naught, E naught cell is equal to E, E cathode plus E cathode plus E anode होता है। सारे बच्चों को पता है, मेरे को पूरा ओवरऑल सर्किट का जो है पोटेंशियल डिफरेंस निकालना, पोटेंशियल निकालना बेटा, विभव निकालना तो मैं निकाल सकता हूं। कैसे निकालेंगे, जीरो पॉइंट क्या होगा बच्चे, one point, one point two three cathode का है ना, one point two three minus bracket में आएगा माइनस क्या होगा zero point four four minus zero point four four और माइनस माइनस क्या हो जाएगा बेटा, प्लस हो जाएगा, और प्लस होने के बाद मेरे को जो है ओवरऑल पूरा का पूरा जो सेल है, पूरा का पूरा सेल है बेटा, उसका पोटेंशियल मिल जाएगा one point six seven volt, one point six seven volt, वो पूरा ओवरऑल की बात कर दिए बच्चे। अगर मैं यहाँ पर रिएक्शंस की बात करूं तो क्या होगा, two F E, two F E solid रहे, सॉलिड है बच्चे, और मेरा हाइड्रोजन ठीक है। देखो बच्चे यहाँ पे जो टू ई एफ ई है, जो आयरन है वो क्या सॉलिड स्टेट पे है, हमारा जो ऑक्सीजन है वो गैसियस स्टेट पे है, और जो हमारा H प्लस चार्ज है बेटा, ठीक है, एक्वा स्टेट पे है। अब इसको जब रिएक्ट कराएंगे पूरा ओवरऑल जब कैंसिलेशन होगा, ये जो है इलेक्ट्रॉन यहां से कैंसिलेशन होगा, ये जो इलेक्ट्रॉन यहां से कैंसिलेशन होगा, ठीक है, तो कैंसिलेशन होने के बाद हमको two F E plus charge और टू एच टू ओ मेरे को मिलने वाला है। ये ओवरऑल फाइनल जो है रिएक्शन होगा। सभी बच्चों को समझ में आया, बहुत अच्छे तरीके से बेटा समझ में आया होगा, क्लियर है। अगर समझ में आया बेटा तो आप क्या कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों तक क्या है इसको शेयर कीजिए। समझ में आया बच्चे, ठीक है। चलिए अब फटाफट आगे बढ़ते हैं। देखो भाई साहब क्या करने वाले हैं यहाँ पे हम जो है फोर जो हमारा Fe था, अभी रिएक्शंस खत्म नहीं हुई भैया, अभी रिएक्शंस खत्म नहीं हुई, क्या होगा, four F E two plus charge था, four F E two plus charge था, वो क्या करेगा, ऑक्सीजन और फोर एच टू ओ से रिएक्ट किया, हमको ये सारी चीजें मिली, ये सारी चीजें मिली, क्या मिली ये सारी चीजें, टू एफ ई ओ थ्री। क्या करेगा बच्चे, ध्यान से सुनते रहना, ध्यान से सुनते रहना बच्चे, ठीक है। यहाँ पे जो टू एफ ई प्लस चार्ज था, two, two F E two plus charge नहीं, एफ ई नहीं, two F E two plus charge था, ये two F E two plus charge जो है, ये two F E two plus charge जो है ऑक्सीजन और वाटर के साथ रिएक्ट किया, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन वायुमंडल में जो गैस है और बच्चे मॉइस्ट के साथ रिएक्ट करेगा, और रिएक्ट करने के बाद क्या बनेगा, जंग का निर्माण करेगा। क्या करेगा बेटा, जंग का निर्माण, F E two O three का फॉर्मेशन करेगा, F E two O three का फॉर्मेशन किया और बच्चे यहां से जो है H प्लस चार्ज बनाया, क्या बनाया, H प्लस चार्ज बनाया। ये मैंने बैलेंस कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है, सारे बच्चों को H प्लस चार्ज बना दिया। अब जब H प्लस चार्ज बनाया तो ये H प्लस चार्ज जाएगा कहां, ठीक है, अब लोहे में जंग के साथ तो नहीं रहेगी, ठीक है, ये जाएगा कहां, तो बेटा ये H प्लस चार्ज है वापस से क्या करेगा, प्रोसेस में पार्टिसिपेट करेगा, प्रक्रम में वापस से भागीदार करेगा, भागीदारी अपने निभाने वाला है, ठीक है, पार्टिसिपेट करने वाला। और पार्टिसिपेशन के बाद बच्चे जो F E two O three जो रहता है, यहां से देखो F E two O three जो रहता है वो क्या करेगा, एच टू ओ के साथ जो है क्रिएट करेगा, एच टू ओ के साथ जो है फिर से रिएक्ट करेगा, क्या करेगा बेटा, रिएक्ट करेगा, और हमको जो है finally F E two O three X H two O मेरे को मिलने वाला, जिसे हम जो है रस्टिंग बोलते हैं। इसी को बच्चे हम लोग रस्टिंग बोलते हैं, जंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, रस्टिंग, इसी को बोलते हैं जंग बोलते हैं। समझ में आया सारे बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से बच्चे? अगर किसी भी बच्चों को समझ में नहीं आया होगा ना तो वापस से बच्चे क्या करेंगे, रिपीट करेंगे ये लेक्चर। क्या करेंगे, रिपीट करेंगे। बहुत ज्यादा हार्ड नहीं है बच्चा, ठीक है, बस आपको मेहनत लगानी है इसमें। क्या लगानी है बेटा, मेहनत लगानी है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, बिल्कुल एकदम ईजी है, सारे कंसेप्ट एकदम जो है ईजी है, क्योंकि ये चीजें बचपन से आप पढ़ते आ रहे हो यार। थोड़ा सा इसको जो है मैं अच्छे से एलेबरेट बस कर दिया, बचपन से आप इसको पढ़ते आए हो, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, आपने देखते भी आए हो कि जंग कैसे लगता है, ठीक है, आपने देखा भी है रियल लाइफ में कि जंग कैसे लगता है, सारे बच्चों को समझ में आया। तो इस तरीके से अपन जो है जंग का पूरा का पूरा फॉर्मेशन कर दिए, समझ में आया बच्चे, ठीक है। इस प्रकार से अगर मैं बात करूं बेटा, ठीक है, इस प्रकार से अगर मैं बात करूं तो हमारा जो चैप्टर है ठीक है। हाँ, एक बात यहाँ पे मैं बोल दूं सारे बच्चों को, ठीक है, एक बात यहाँ पे बोलना चाहूंगा कि भाई साहब अपन लोग क्या करेंगे, पूरा का पूरा चैप्टर तो खत्म तो कर दिया, लेकिन इसके अंदर आपको कुछ और चीजें भी एड ऑन करनी होगी। अगर मैं बोलूं बच्चे, यहाँ पे जब एग्जाम्स के अंदर जब जाओगे तो वहां पे बच्चे आपको जो है बचाव के बारे में भी पूछेगा। किसके बारे में? बचाव, prevention of, prevention of rusting बोलेगा, ठीक है, प्रिवेंशन ऑफ रस्टिंग, हमारा जो जंग लगने की प्रक्रिया की बचाव कौन कौन से तरीके हैं, बचाव के कौन कौन से तरीके हैं। तो भैया पेंट कर सकते हैं अपन, क्या कर सकते हैं बेटा, पेंट कर सकते हैं, ठीक है। हमारा जो, जो डिजाइन है, जो लोहे, लोहे का जो डिजाइन है वो नुकीला नहीं होना चाहिए, उसको थोड़ा सा ऐसे, ऐसे क्या राउंड शेप में होना चाहिए, राउंड शेप में होना चाहिए, हम वैसे शेप में कर सकते हैं, ठीक है। वहां पे भैया क्या होता है, सेक्रीफाइसिंग मेथड होता है, वो सारे मेथड बच्चे आप लोग जो है बहुत अच्छे तरीके से जो है एग्जाम्स में करके जाइएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे नहीं करा रहा हूं, मैं वापस से बोल दे रहा हूं कि ये आप सारी चीजें बचाव के जो तरीके प्रिवेंशन है बेटा, वो आप लोग एग्जाम्स में करके जाइएगा। जब ये पूछेगा एग्जाम्स के अंदर, याद रखना, जब भी जो है हमारा जो है कोरोजन पूछा गया, ठीक है, पूछा गया है, तब उसके साथ साथ जो है प्रिवेंशन के टेक्निक्स भी पूछे गए हैं, ठीक है, प्रिवेंशन के टेक्निक्स भी पूछे गए हैं, तो वो सारी चीजें आप लोग बच्चे क्या कीजिएगा, करके ही जाइएगा, ठीक है। मैं करा नहीं रहा हूं बच्चे, ठीक है, क्योंकि वो बहुत बेसिक्स है, बहुत बेसिक्स है, वहां पे मेरे को ज्यादा दिमाग लगाने की नीड नहीं है आप लोग को, ठीक है। आप सिर्फ पढ़िएगा और सारी चीजें आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है। क्लियर है, समझ में आया, ठीक है, क्लियर। अब देखो भाई साहब, यहाँ पे अपन क्या करेंगे, बचाव के तरीके की बात कर दिए बच्चे, ठीक है, बचाव के तरीके की बात कर दिए। इसके साथ साथ जो फैक्टर्स होते हैं, जो फैक्टर्स होते हैं बेटा, फैक्टर जिसे अपन बोलते हैं कारक, ठीक है, तो फैक्टर्स भी पढ़ के जाइएगा। क्या बच्चे, फैक्टर्स भी पढ़ के जाइएगा, इसके कौन कौन से ऐसे कारक होते हैं जिससे जंग लग जाती है, जंग लग जाती है। समझ में आया बच्चे, ठीक है। बहुत अच्छे तरीके से सारे बच्चों को एकदम जो है, हाँ, तो बहुत अच्छे तरीके से सारे बच्चों को जो है समझ में आया होगा सही तरीके से। अब बच्चे अपन जो है ये पूरा ओवरऑल जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर थ्री जो है यहाँ पे खत्म कर रहे हैं। आने वाले लेक्चर के साथ बच्चे हम लोग नए जोश के साथ, नए मॉर्निंग के साथ, नए सुबह के साथ बेटा, नए उमंग के साथ जो नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। अभी के लिए बच्चे जो है आप लोग जाइए, पढ़िए, एकदम फोड़ा फाड़ी मचाइए। Bye bye.